तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B S six semester के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएँ B S six semester की लगी हुई हैं और उनका सब्जेक्ट समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी है और उनको द्वितीय प्रश्न पत्र यानी कि सेकेंड पेपर होने वाला समाजशास्त्र का, तो उनको वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए जहाँ जहाँ पर परीक्षाएँ लिखित होने वाली हैं, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और ख़ास करके rmlau और जहां पर परीक्षाएं लिखित होने वाली उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल वीडियो है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है कि प्रौढ़ महिलाओं के लिए प्रकार्यात्मक साक्षरता का क्या उद्देश्य है। तो चलिए जानते हैं प्रौढ़ महिलाओं के बारे में और उनके साक्षरता उद्देश्य के बारे में। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान से सुनेंगे। तो उत्तर लिखेंगे, इस कार्यक्रम का उद्देश्य है, ध्यान से सुनेंगे, इस कार्यक्रम का उद्देश्य होता है, प्रोग्राम का उद्देश्य होता है जो प्रौढ़ महिलाओं के लिए पर, ठीक है, प्रकार्यात्मक साक्षरता है। इसका उद्देश्य है कि 15 से लेकर 45 वर्ष की आयु यानी कि उम्र की समूह की जो महिलाएं हैं इनकी स्वच्छता यानी कि पवित्रता, स्वास्थ्य, भोजन और पोषण, गृह प्रबंधन और शिशु देख रेख, पाठशाला और व्यवहारिक योग्यता के बारे में अनौपचारिक शिक्षा देना, ठीक है। कितने से कितने उम्र के बीच की महिलाओं के लिए? 15 से 45 वर्ष की जो भी महिलाएं हैं उनको कैसे स्वच्छ रखना चाहिए घर को, कैसे अपने हेल्थ को परफेक्ट रखना चाहिए, स्वस्थ रखना चाहिए, कैसे अपने फैमिली को परफेक्ट एक स्वस्थ भोजन देना चाहिए, अच्छा पोषण वाला भोजन चाहिए, कैसे बच्चों की देख रेख की जाती है, इन सभी के बारे में आपको शिक्षा दी जाती है। एक अनौपचारिक शिक्षा देना होता है, इसका मतलब यही होता है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, प्रमुख प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर की पहचान किस रूप में की जाती है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर आपने नाम तो सुना ही होगा कि एक प्रमुख विद्वान हैं और हिंदी साहित्य के बहुत प्रमुख कवि भी हैं। तो ध्यान से उत्तर लिखेंगे कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर एक बड़े समाज सुधारक थे। समाज सुधारक के साथ साथ वो एक बहुत बड़े हिंदी के कवि भी थे, ठीक है। अपने व्यक्तिगत रूप से बिना किसी संघ की स्थापना के स्त्रियों के सुधार के लिए अनेक कार्य किए। मतलब कि महिलाओं को किस प्रकार से पुरुषों से आगे या फिर पुरुषों के बराबर वो हक दिलाएं, हर चीज़ में उनके लिए कार्य करते रहे और उनको सुधारने का प्रयास करते रहे और बहुत सारे इन्होंने अनेक कार्य किए हैं। किसने? ईश्वरचंद्र विद्यासागर ने समाज में किसी भी प्रकार से पुरुषों की अपेक्षा महिलाएं कम न रह जाएं, इसके विषय में इन्होंने बहुत कार्य किया है, ठीक है। कि अच्छी शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है, महिलाओं को भी, और अच्छे उनको स्कूल में भेजना चाहिए, अच्छे संस्कार देने चाहिए, ठीक है, शादी जल्दी ना हो और उनको हर जगह जाने की सुविधाएं हों, ठीक है। तो ये सब चीज़ इन्होंने समाज में बताई हैं और इन्होंने समाज को इस प्रकार मोहड़ा बनाया है ताकि किसी भी प्रकार से महिलाएँ जो स्त्रियाँ हैं वो कम ना रहें। तो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ध्यान रखें। अगला प्रश्न है कि महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए सरकार ने 1971 में किस कमेटी का गठन किया था? तो उसने किया था committee of status of womens in India का आ, गठन किया था, ध्यान रखेंगे। अगला कि सती प्रथा निरोधक अधिनियम कब पारित हुआ, जो कि उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, ध्यान रखेंगे। अगला कि कब से अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाना शुरू हुआ? तो महिलाएँ जो हैं उनके लिए एक इंटरनेशनल वोमेन डे सेलिब्रेट किया जाने लगा, जो कि 8 मार्च उन्नीस सौ सत्तानबे से, ध्यान रखेंगे। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च उन्नीस सौ सत्तानबे को मनाया जाता है। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि विश्व खाद्य योजना भारत के 10 राज्यों में कब से चलाई जा रही है? तो ये चलाई जा रही है उन्नीस सौ छिहत्तर से, जो कि प्रमुख प्रश्न है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि लैंगिक विषमता का अर्थ बताते हुए सामाजिक क्षेत्र में विषमता की चर्चा कीजिए। तो लैंगिक विषमता के बारे में आपको यहाँ पर पूरा परिचय लिखा गया, आपको पढ़ लेना है, क्योंकि आपके क्वेश्चन पेपर प्रश्न पत्र का ही नाम है, ठीक है, लिंग और समाज यानी कि जेंडर एंड सोसाइटी। तो लिंग के आधार पर महिलाओं पर किसी भी प्रकार का भेदभाव, बहिष्कार या बंधन लगाना, स्त्री पुरुष को समानता के आधार पर प्राप्त अधिकारों को कमजोर करना या निष्प्र, ठीक है, निष् प्रभावी बनाना, महिलाओं को अनेक मानवाधिकार के साथ साथ उनके राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक या किसी अन्य क्षेत्र की मौलिक स्वतंत्रता के उपयोग, उपभोग या इस्तेमाल से वंचित करना। भारतीय या फिर भारत में सामाजिक क्षेत्र में पुरुष और महिलाओं के बीच कुछ प्रमुख विभेदीकरण देखा जा सकता है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें, यहाँ पर यही बताया गया है कि राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक क्षेत्र में या फिर अन्य किसी क्षेत्र में जो भी अधिकार मनुष्य के हैं यानी कि पुरुष के हैं, वही अधिकार स्त्री महिला के भी हैं। उसमें लिंग को देखते हुए या फिर जेंडर को मानते हुए पुरुष महिला को इफ को ना देखते हुए आप बराबर हक दें, वो चाहे राजनीतिक क्षेत्र हो, चाहे सामाजिक हो, चाहे वो सांस्कृतिक क्षेत्र हो, कोई भी क्षेत्र हो, तो इसमें वंचित ना किया जाए महिलाओं को, ठीक है, कि ये महिला है तो ये इस क्षेत्र में नहीं जा सकती या फिर ये कार्य नहीं कर सकती। तो यहाँ पर महिलाओं के कुछ विभेदीकरण के बारे में बताया गया, जैसे कि परिवार के बारे में बताया गया। तो परिवार में माता की परिस्थिति की तुलना में पिता की परिस्थिति को अधिक महत्व दिया जाता है, पुत्री की तुलना में पुत्र को, पत्नी की तुलना में पति को अधिक सम्मान व महत्व की दृष्टि से देखा जाता है। घर पर सभी महत्वपूर्ण निर्णय पुरुषों के द्वारा लिए जाते हैं। ये आप लोग, आप सबके घर में यही समस्या है, देखिए। और सब समस्या क्या है, एक ये पहले से पैटर्न चलता आ रहा है, ठीक है, तो ये सबके घर में है, ठीक है। पुरुष मतलब कि जो आपके घर में अगर कोई आपके पिता है, माता है, तो उसमें पिता फर्स्ट नंबर पे है, फिर माता। आपके घर में पुत्र भाई बहन है तो उसमें आपकी पुत्री या फिर पुत्र है या फिर आपके भाई बहन है तो उसमें पुत्र का भाई सबसे पहले उसको दर्जा दिया जाएगा। पत्नी पति तो उसमें पति का कार्य बेटर होगा, यानी कि पति फ़र्स्ट नंबर पे आएगा, पति की बात मानी जाएगी, ठीक है। इसी तरह कुल मिला के परिवार में चाहे वो पुत्र हो, चाहे वो पति हो, चाहे वो पिता हो, चाहे वो भाई हो, ठीक है, इन्हीं का दर्जा पहले है, फिर पुत्री का, फिर पत्नी का, फिर ठीक है माता का, फिर बहन का। तो पुरुषों को आगे रखा गया है कंपेरिजन टू कंपेरिजन टू ठीक है ओमेन। तो इस बात को आपको ध्यान रखना है, ये एक टॉपिक है, इसके बारे में आप जितना भी लिखें उतना ही कम रहेगा, क्योंकि समाज का पहले से पैटर्न चला आ रहा है कि पुरुषों महिलाओं की अपेक्षा पुरुषों को ज़्यादा महत्व दिया जाए या उनकी बात को ज़्यादा सही माना जाए या फिर उनकी राय ली जाए पुरुषों की, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी समस्या आप लोग कहें या फिर आप लोग कह सकते हैं पहले से पैटर्न चला रहा, हालाँकि ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि कभी-कभी महिलाएँ भी अपना हंड्रेड परसेंट देती हैं और उनका भी कहा सही होता है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिनके बारे में आपको एक्सप्लेन करके लिखना है। इसी तरह शिक्षा के बारे में, ठीक है, महत्वपूर्ण टॉपिक ये भी पढ़ लीजिएगा। फिर उसके बाद आ जाएँगे महिला उत्पीड़न की प्रकृति क्या है। तो महिला की उत्पीड़न की प्रकृति के बारे में जानते हैं। नंबर एक पे दहेज से संबंधित यातनाएँ व हत्याएँ। महिलाओं को बहुत ज़्यादा उनको उत्पीड़ित किया जाता है, उनको बहुत सारी समस्याएँ आती हैं, खास करके पहला जो है दहेज से संबंधित यातनाओं में उनकी हत्या कर दी जाती है, उनको मेंटली डिस्टर्ब किया जाता है, मेंटली स्ट्रेस किया जाता है दहेज के नाम पे। मान लो दहेज तो पहले ही डिमांड कर लिया जाता है, किसी वजह से भी कोई सामान नहीं मिल पाता है, तो जब दुल्हन घर आती है तो वहाँ से उसको उत्पीड़न जिसको बोलते हैं, ठीक है, उसको परेशान किया जाता है, मेंटली स्ट्रेस किया जाता है कि आपके पिता ने फिर आपके घर वालों ने ये नहीं दिया, ये देना चाहिए, ये दिलाइए, ऐसा वैसा। और कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि लड़की बोल देती है, जो भाई लड़की जिस घर में जाती बोल देती उस व्यवस्था नहीं है, अब नहीं दिला पाएँगे नहीं, तो उसकी हत्या भी कर दी जाती है। कौन लोग करते हैं? कौन लोग करते हैं? जो लड़का पक्ष वाले हैं, यानी कि वर पक्ष। अगला है कि पत्नी को पीटना, भावनात्मक दुर्व्यवहार करना, यौन दुर्व्यवहार करना, ठीक है, विधवाओं के विरुद्ध हिंसा, नारी हत्या, भ्रूण हत्या, तो ये सब कुछ प्रमुख महिलाओं के उत्पीड़न संबंधित समस्याएँ हैं जो कि यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। आप लोग इसी प्रकार उत्तर लिखेंगे अगर प्रश्न आता है तो। अगला है कि वेश्यावृत्ति की परिभाषा दीजिए। हालांकि क्वेश्चन कम आता, आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, पढ़ लेंगे तो बेटर ही रहेगा। अगला कि महिला उत्पीड़न बिल 2013 क्या है, तो ध्यान से सुन लीजिएगा। महिला उत्पीड़न बिल 2013 बाल विकास एवं महिला कल्याण मंत्रालय द्वारा दिसंबर 2013 में पारित किया गया। इससे घरेलू हिंसा की शिकार महिलाएं न्याय प्राप्त कर सकेंगी तथा हिंसा उत्पन्न करने वाले व्यक्ति को दंडित हो सकेंगे। मतलब कि एक नियम बनाया गया एक संविधान में, या बोल सकते हैं कि कानून बनाया गया जिसमें अगर कोई भी महिला को परेशान करता है या फिर किसी भी चीज़ को फोर्स करता है जो कि गलत है, ठीक है, तो उसके लिए महिलाएँ कंप्लेन कर सकती हैं और उस व्यक्ति को दंड यानी कि सज़ा दिला सकती हैं जो उसको परेशान कर रहा है या फिर उसको परेशानी करने पर मजबूर कर रहा है। तो ये एक कानून बनाया गया था 2013 में, उसी के बारे में ध्यान से पढ़ लीजिएगा। अगला कि महिला महिलाओं के विरुद्ध शोषण एवं उत्पीड़न के कारण क्या है, स्पष्ट कीजिए। तो यहाँ पर प्रमुख कारण है पहला है, पहला कि पितृसत्ता या पुरुष प्रधानता, आर्थिक निर्भरता, महिला शिक्षा, सामाजिक कुप्रथाएं, पारिवारिक तनाव, ये कुछ प्रमुख कारण है जिनको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि the original of the family private property the state, इस पर, इस पर एक विस्तृत टीका किसके द्वारा कब प्रकाशित किया गया? तो अठारह सौ चौरासी में एंगल, ठीक है, एंगेल्स के द्वारा ठीक है प्रकाशित किया गया था, ध्यान रखेंगे। अगला कि वीमेंस डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के बारे में पढ़ लीजिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। अगला प्रश्न आप लोगों के समझते है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो पहली विशेषता इसमें से ये है कि विधवा पुनर्विवाह कानून की दृष्टि से मान्य है, उनसे सत, सन, उनसे उत्पन्न संतान भी वैध मानी जाएगी। पूर्व पति की संपत्ति में उसका जो अधिकार हो या जो हिस्सा मिला हो उसका पुनर्विवाह के बाद त्यागना होगा। ये कुछ है, मतलब कि अगर किसी भी पति, किसी भी पति पत्नी है तो उसमें से अगर पति की मृत्यु हो गई है तो वो विधवा हो जाती है, तो विधवा होने के बाद दोबारा भी वो पुनर्विवाह दोबारा से कर सकती है। ये कानून में बाकायदा वर्णन किया गया है। और उससे जो दूसरी जो शादी होगी उससे जो उत्पन्न या फिर जो भी संतानें होंगी वो भी मानी जाएंगी वैध, ठीक है, ये बताया गया इसमें। और आपके जो पति हैं जिसकी मृत्यु हो गई है तो उसकी जो संपत्ति है जब आपकी शादी हो जाएगी तो उसको त्यागना पड़ेगा, ये यहाँ पर बताया गया है। अगला कि घरेलू श्रम किस प्रकार का श्रम है, तो पढ़ लीजिएगा। घरेलू श्रम में प्रजनन, बच्चों के पालन पोषण और गृह गृहस्थी में लगने वाला श्रम सामाजिक रूप से आवश्यक उत्पादन का बड़ा हिस्सा होते हैं, होते हुए भी वास्तविक कार्य इसलिए नहीं माना जाता क्योंकि वह बाजार व व्यवसाय से दूर होता है, तो पढ़ लीजिएगा। अगला कि लैंगिक श्रम विभाजन के हफियाकरण विभिन्न पहलू, ये कम उम्मीद है आने की, तो इग्नोर कर दीजिएगा। वैश्याव्रत के बारे में क्वेश्चन आएगा, कौन आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं हो सकता, दुष्परिणाम आ जाए, हो सकता है कि वैश्याव्रत के कारण आ जाए, तो दोनों के बारे में पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है जो कि महत्वपूर्ण मैं आपको बता रहा हूँ, हिंदू विवाह के लिए शर्तें कौन कौन सी हैं, तो ध्यान से सुन लीजिए। पहली है दो हिंदुओं के बीच विवाह उस सूरत में अनुष्ठित किया जा सकेगा जिसमें निम्न शर्तें पूरी हों। पहला है कि दोनों पक्षों कारों में से किसी का पति या पत्नी विवाह के समय जीवित ना हो, विधिमान सम्मति देने में समर्थ हो, मानसिक विकार में ग्रस्त ना हो, संतानोत्पत्ति के योग्य हो, उसे उन्मत्तता का दौरा बार बार ना पड़ता हो, वर की 21 वर्ष उम्र होनी चाहिए और वधू की 18 वर्ष आयु होनी चाहिए, ठीक है। विवाह के समय पूरी कर ली हो तभी आप हिंदू विवाह के जो नियम कानून हैं उनको कंप्लीट कर पाते हैं। तो ये कुछ हिंदू विवाह की शर्तें हैं जिनको ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 किन किन लोगों पर लागू है, तो जान लीजिए। इसका विस्तार जम्मू और कश्मीर राज्य के सिवा समस्त भारत पर वीर शैव लिंगायत ब्राह्मण प्रार्थना या आर्य समाज के अनुयायियों के सहित ऐसे सभी व्यक्ति पर लागू है जो हिंदू धर्म के रूप में विकासों में से किसी के नाते धर्म से हिंदू हैं। तो ध्यान रखेंगे, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। भरण पोषण अधिनियम के बारे में पढ़ सकते हैं, भी कभी कदार फंस जाता है, ठीक है, ये वाला इग्नोर कर दीजिएगा। व्यावृत्तियों और निरसन से आप क्या समझते हैं, इग्नोर कर दीजिएगा। देवदासी एक्ट कब पारित हुआ, ये भी आप लोग पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला कि स्त्रियों एवं कन्याओं का अनैतिक व्यवहार निरोधक अधिनियम 1956 में सजा देने का क्या प्रावधान है, ये भी बहुत कम आता है, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि कोठारी शिक्षा आयोग ने भारतीय शिक्षा में गतिशीलता तथा सा-, सार्थकता लाने के लिए शिक्षा में किन किन उपायों का उल्लेख किया। तो पहला इन्होंने शिक्षा को उत्पादन के साथ जोड़ना, दूसरा है कि शैक्षिक कार्यक्रमों के द्वारा सामाजिक तथा राष्ट्रीय एकता पर बल देना, तीसरा है शिक्षा के द्वारा प्रजातंत्र को विकसित करना, चौथा है सामाजिक नैतिक और आध्यात्मिक मूल्यों का विकास करना, और पांचवा जो है शिक्षण मनोवृत्ति और मूल्यों के द्वारा कौशल का विकास करने एवं समाज का आधुनिकीकरण करना। ये कुछ प्रमुख कोठारी शिक्षा आयोग ने भारतीय शिक्षा में गतिशील तथा साथ, ठीक है, सार्थकता लाने के लिए कुछ उपाय हैं जिनके बारे में यहाँ पर उल्लेख किया गया, ध्यान रखेंगे। अगला है कि शिक्षा के कुछ उद्देश्य बताइए जो कि कॉमन क्वेश्चन है। तो पहला उद्देश्य ये है कि शिक्षा समाजीकरण में सहायक है, समाज में जरूरी है। शिक्षा व्यवसायिक कुशलता पर प्रशिक्षण देने में सहायक है, यानी कि अगर आपको स्किल या फिर कुछ व्यवसाय उसमें भी बहुत ज़रूरी है। शिक्षा गुण एवं योग्यता की अभिवृद्धि करती है भाई, ठीक है। शिक्षा सांस्कृतिक यानी कल्चर, रीति रिवाज एवं संरक्षण एवं हस्तांतरण में सहायक है। शिक्षा व्यक्ति के ज्ञान में बढ़ाती है, अगर आपको कम, कम जानकारी शिक्षा रहेगी तो आप अधिक जानकारी रहेगी किसी भी क्षेत्र के बारे में, ठीक है, तो ये बहुत ज़रूरी है। तो शिक्षा के कुछ प्रमुख ये उद्देश्य हैं जिनको ध्यान रखना, हालाँकि बहुत सारे उद्देश्य हैं, आप लिख भी सकते हैं। शिक्षा से क्या मतलब, शिक्षा का अभिप्राय बताइए। तो शिक्षा से व्यक्ति का सर्वगीण विकास होता है, यानी कि पूरा का पूरा हर मतलब सर्वगीण विकास का मतलब होगा सभी चीज़ का विकास होता है, यानी कि सर्वगीण यानी कि हर चीज़ में आपके जीवन की जितनी भी एक्टिविटी है उसमें हर चीज़ में शिक्षा का बहुत बड़ा योगदान है, सब चीज़ का विकास करता है। शिक्षा समाजीकरण का एक सशक्त साधन है, शिक्षा हमारा मार्गदर्शन करती है। शिक्षा मात्र नौकरी प्राप्त करने का साधन नहीं है, बल्कि इससे हमारे व्यवसाय, हमारा टैलेंट, हमारे कल्चर, हमारे रहन सहन, आने जाने, बैठने उठने, खाने पीने, ठीक है, इन सब चीज़ों पर भी बहुत बड़ा इसका इम्पैक्ट पड़ता है। सिर्फ नौकरी ही प्राप्त करना शिक्षा नहीं है, व्यवसाय करना, अपना अलग कोई कार्य करना, प्लस अपने जीवन को आ, किसी के लिए योगदान करना, किसी के लिए मूल्यवान साबित करना, किसी के जीवन को और उजागर करना, उसमें भी बहुत बड़ा योगदान है, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसके बारे में। और भी बहुत सारे प्रश्न हैं इसमें, आपको हम पूरी की पूरी पीडीएफ ये Telegram व्हाट्सएप पे डाल देंगे तो पढ़ लीजिएगा।
इसमें वही सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो इस बार आने की उम्मीद है। आपको ये पूरी पूरी पीडीएफ जो है हमारे WhatsApp Group और Telegram पे मिल जाएगा और WhatsApp Group और Telegram का जो लिंक है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा, हम आपको सेंड कर देंगे। आप जैसे मैसेज करेंगे या फिर नहीं भी करेंगे तो हम आपको सेंड कर देंगे। B A six semester sociology second question paper, ये पूरी पूरी पीडीएफ है, इसमें क्वेश्चन भी हैं, उत्तर भी हैं, आपको मिल जाएगी। हम यही नहीं कहेंगे कि सारे के सारे क्वेश्चन यही आएंगे, लेकिन इतने क्वेश्चन इस वीडियो से आएंगे कि आप अच्छे खासे नंबर से पास हो सकते हैं और उम्मीद है कि और भी क्वेश्चन फंस सकते हैं। तो आपके एग्जाम के लिए ऑल the best. बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो में। ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय हिंद।